दोस्तों सब्सक्राइब करें Budget Gardening channel को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए वीडियो सबसे पहले। Hello Viewers, मैं रवि आप सभी का स्वागत करता हूं Budget Gardening channel पे। और आज हम बात करने वाले हैं Allamanda प्लांट्स की। तो जैसा आप देख रहे हैं मेरे पास 3 Allamanda प्लांट्स हैं। ये जो बिल्कुल ही रैम्बलर है, वाइन जिसे कहते हैं, और ये दोनों सर्वी है जो बुशेस एक बुश की शेप लेते हैं। ये दोनों जो प्लांट है उसकी भी जो ब्रांचेज होती है काफ़ी लेंथी होती हैं, और ये भी एक तरह से आप कहते हैं कि अगर आप इसको ट्रिम प्रूनिंग नहीं करते हैं तो ये भी काफ़ी लेंथी और रैम्बलर की तरह होती हैं। बट अगर आप इन्हें टाइम टू टाइम प्रून करते हैं तो ये एक बुश की शेप में रहेंगे और बहुत ही अच्छा लुक आता है। बट जो हम आगे में देख रहे हैं ये बिल्कुल ही रैम्बलर है। ये आप देख सकते हैं इसकी काफ़ी लेंथी वाइन्स हैं और ये बिल्कुल ही वाइन की तरह ग्रो करती हैं, ना कि ये किसी तरह के बुश या झाड़ीदार पौधे का शेप नहीं लेती हैं। ये बिल्कुल लेंथ में अपने ग्रो करती है और इसमें भी काफ़ी फूल आते हैं। Allamanda प्लांट को कई कॉमन नेम से भी हम जानते हैं, जैसे golden trumpet bush, buttercup flower और golden bell. Allamanda plant South America के नॉर्थ पार्ट का नेटिव प्लांट है। Allamanda प्लांट को अच्छे से ग्रो करने के लिए अच्छी light, warm temperature and humid condition चाहिए। और Allamanda प्लांट ग्रीन हाउस में भी अच्छे से सर्वाइव कर जाते हैं और अच्छे से ग्रो करते हैं। और आजकल जो Allamanda प्लांट्स है वो हर जो Garden प्रेमी है, जो Gardening करना चाहते हैं, उनमें बहुत ही कॉमन है। आपको ईजिली आपको सारे गार्डन्स में मिल जाएंगे और ये बहुत कॉमन प्लांट है और पूरे साल इसमें फूल आते रहते हैं। स्पेशली गर्मी में इसमें बहुत ज़्यादा फूल आते हैं और जब Winter सीजन होता है, जब ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर थोड़ा कम होता है तो थोड़े कम फूल आते हैं, बट पूरे साल आते हैं। Allamanda प्लांट एक ट्रॉपिकल पौधा है और इसकी केयर भी हमें अदर जैसे और भी अदर ट्रॉपिकल प्लांट्स है वैसे ही करते हैं। Allamanda प्लांट्स ज़मीन में तो अच्छे से ग्रो करते ही हैं और काफ़ी बड़े प्लांट की शेप भी लेते हैं। एक झाड़ी नुमा जो प्लांट होती है छोटी सी, उसकी शेप भी ले लेते हैं। और अगर आप इसे गमलों में ग्रो करना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना होगा कि एक 12 से 16 इंच का पॉट आप लें, उसमें ग्रो करें और उसमें ये काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करता है, क्योंकि ये जो Allamanda प्लांट्स है बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं। Allamanda प्लांट को बड़े पॉट में लगाएं और अगर आप चाहते हैं कि आपके प्लांट की अच्छी ग्रोथ रहे और इसकी रूट बाउंडिंग ना हो तो इसके लिए टाइम टू टाइम हर साल, साल में एक बार आपको इसकी रिपोर्टिंग करनी होगी। और इसे शेप में रखने के लिए, क्योंकि ये बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं, आपको टाइम टू टाइम इसकी प्रूनिंग करनी होगी। इसकी ब्रांचेज जो हैं वो सॉफ्टवुड है, उसमें हार्डवुड नहीं होती है और बहुत ही ईजिली आप इन्हें काट सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने नर्सरी से पौधा लाया हूँ उसमें उन्होंने इसकी ट्रिमिंग की थी, तो जिस जगह से उन्होंने ट्रिमिंग की है वहाँ से आप देख सकते हैं कि एक ब्रांच थी, अब दो ब्रांचेज हैं। और जैसे जैसे मैं इसे कट करते जाऊँगा, टाइम टू टाइम इसकी प्रूनिंग करता जाऊँगा, तो वो उतने ही और घने होते जाएंगे और ये पूरा जो गमला है एक अच्छी सी शेप ले लेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका भी पौधा अच्छे से ग्रोथ करे और पूरे शेप में रहे, तो आपको इसे टाइम टू टाइम प्रून करना होगा। और प्रूनिंग करने से एक तो पौधा काफ़ी हैवी होता है, सघन हो जाता है, मतलब झाड़ीनुमा बुश टाइप का, और दूसरे उसमें फूल बहुत ज़्यादा आएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये Allamanda प्लांट्स के फ्लावर हैं, ये कई रंगों में आते हैं। अभी मेरे पास दो कलर हैं, एक तो आप जो Yellow देख रहे हैं और एक थोड़ी सी वाइट शेड पे क्रीम कलर है। और भी इसके कलर हैं अवेलेबल है मार्केट में, जैसे Purple है और थोड़े रेड शेड पे भी हैं, बट वो अभी अवेलेबल नहीं थे इसलिए मैं नहीं ला पाया। तो अभी बात करते हैं इस फ्लावर की। ये काफ़ी वो पतली लीफ नहीं हो, पेटल नहीं होती है, थोड़ी मोटी होती है और इनके जो लीव्स हैं वो भी काफ़ी शाइनी है और काफ़ी मोटे होते हैं इनके पत्तियाँ। जो आम पत्तियाँ होती है उससे थोड़े ये थिक, इनकी थिकनेस थोड़ी ज़्यादा होती है। और आप देख सकते हैं पीछे इनमें बर्ड भी लगे हुए हैं जो अभी ग्रो करेंगे और बाद में ये बड़े से फूल में कन्वर्ट हो जाएंगे। इन पे काफ़ी फूल लगते हैं। अभी तो ये थोड़े फूल कम है क्योंकि मैं जस्ट अभी नर्सरी से लाया हूँ और नर्सरी वालों ने इसे पॉली बैग के साथ ही सॉइल बेड में लगा दिया था। तो जब उन्होंने वहाँ से निकाला इसे तो इसकी रूट्स काफ़ी नीचे ज़मीन में जा चुकी थी, लेकिन वो टैप रूट नहीं थी, फीडर रूट थी, इसलिए ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुआ। बट फिर भी थोड़े से अगर हम किसी जगह से दूसरे जगह शिफ्ट करते हैं प्लांट को तो उनकी थोड़ी कुछ दिनों के लिए ग्रोथ और फ्लावरिंग थोड़ी सी स्लो हो जाती है। तो इसमें डरने की कोई बात नहीं, ये हर पौधे के साथ होता है। और जब मैं इसे पॉट कर दूंगा नए गमले में तो उसके कुछ दिनों के बाद फिर से ये अपने ओरिजिनल ग्रोथ पे और उसी तरह से फ्लावर करने लगेगा जैसे ये पहले कर रहा था। तो ये हमारा Yellow कलर का Allamanda Plant है जो सरबी है, ये बुश की शेप लेगा। मैं इसे टाइम टू टाइम प्रून करता रहूँगा। और जो मैंने क्रीम कलर का लाया है वो ये है। अभी इस पर फ्लावर नहीं है बट इसमें आप बर्ड देख सकते हैं, ये थोड़े से वाइट कलर और क्रीम कलर के शेड में है। और ये जो हमारी वाइन है ये बिल्कुल Yellow कलर की है। इसमें कल फूल आए हुए थे बट आज नहीं है, अभी इनमें बर्ड्स हैं। और इनकी लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा है, ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो करते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी लेंथ है इनकी। अगर आपके घर में किसी तरह का पोर्च है या कोई ऐसी जगह है जहां आप इन्हें कुछ सपोर्ट देकर अगर उस पर आप ग्रो करते हैं तो ये काफ़ी अच्छी लगेंगी। ये जो Allamanda की बेल है, आप अगर इसे बांस के सहारे इसे ग्रो करते हैं तो ये आप पूरे दो चार बांस अगर आप लगा देते हैं तो उसके ऊपर ये ग्रो करेगा और नीचे सेट हो जाएगी, जहां आप अपने अदर प्लांट को रख सकते हैं या वहां बैठकर आप अपना काम कर सकते हैं। और ये देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगेगा। Allamanda Plant को फुल सनलाइट चाहिए। अगर आप पार्शियली शेड में भी रखना चाहते हैं तो ये अच्छे से ग्रोथ करेंगे। अगर सॉइल की बात करें तो इन्हें थोड़ी सी एल्कलिक सॉइल चाहिए, जैसे जो हमारी नॉर्मल सॉइल होती है जिसका pH 7 होता है उससे थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए। चाहे तो अपने सॉइल में 1 टीस्पून चूना ऐड कर सकते हैं, इससे आपकी मिट्टी स्लाइटली एल्कलीन हो जाएगी। और इन्हें वेल ड्रेनेज सॉइल पसंद है, इसके लिए आप मिट्टी में रेत, कंपोस्ट ये सब मिलाकर इनकी ड्रेनेज अच्छी कर सकते हैं। सैंड ऐड करने से आपकी जो मिट्टी है उसकी ड्रेनेज अच्छी हो जाएगी। Allamanda plant को वेल ड्रेनेज सॉइल पसंद है जिसमें सॉइल हो, रेत हो। अभी मैंने इसके लिए एक सॉइल मिक्स तैयार किया है, इसमें मिट्टी है और उसमें मैंने रेत मिक्स कर रखा है। थोड़ी सी मैंने ये वर्मी कंपोस्ट होती है वो रखा है एज ए कंपोस्ट। आप जो गोबर की खाद होती है पूरी तरह से डिकम्पोज हुई वो भी आप ले सकते हैं। और थोड़ी सी मात्रा में मैंने कोकोपीट यूज़ किया है ताकि मिट्टी हमारी सॉफ्ट रहे और ज़्यादा हैवी ना हो जाए, जिससे रूट बॉन्डिंग होनी, मतलब रूट को अगर हमारी मिट्टी ज़्यादा हार्ड होगी तो उसमें रूट्स अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएंगे, वो जो नई रूट्स होंगी वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आपका जो सॉइल हो वो लाइट वेट हो। इसके लिए आप सैंड और कोकोपीट या परलाइट कुछ भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने कोकोपीट यूज़ किया है और अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो अब टाइम है इन प्लांट्स को रिपॉट करने का। तो सबसे पहले मैं इन्हें पॉट से अलग कर लेता हूँ। इसे अगर आपको रिपॉट करना हो या इस पुराने वाले पॉट से निकालना हो तो सबसे बेहतरीन तरीका है आप अपने फिंगर्स का सपोर्ट दें और पीछे से इसे थपकी दें। ऐसे इसकी रूट, टैप रूट थोड़ी बाहर है तो इन्हें हम रिमूव कर लेंगे। और अब हल्की सी झटके के साथ ये आपके हाथ में बाहर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं इनकी जो स्पाइडर बन चुकी है रूट्स की, तो रूट बॉन्डिंग हो चुकी है। और अभी जो ये वाइट वाइट से रूट देख रहे हैं ये इनकी नई ग्रोथ है और ये सारे अभी फीडर रूट्स हैं। ये जो टैप रूट हमारी थी जिसे हमने अभी थोड़ा सा तोड़ दिया था, तो कोई बात नहीं, हम इनकी रूट्स को प्रून कर सकते हैं। और अभी हम थोड़ी सी इनकी रूट प्रून भी कर देंगे। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोथ चल रही थी इनकी।
आप किसी भी प्लांट की रूट देखकर ये पता कर सकते हैं कि उनकी ग्रोथ कैसी चल रही है। ये वाइट वाइट से रूट्स सारी फीडर रूट्स हैं जो प्लांट को ग्रोथ करने में मदद करती हैं। बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त ग्रोथ चल रही थी इसकी। चलिए और भी पौधे उन्हें भी पहले अलग कर लेते हैं पॉट से। ये जो हमारी वाइन है, जो भी वीड्स हो उसे आप निकाल दें, ये आपके प्लांट को ग्रोथ को स्लो करता है। इसकी भी ग्रोथ आप देख सकते हैं, जो पॉली बैग है इससे बाहर हो रही है। पहले इन्हें हम हटा देते हैं। तो अभी के लिए मैंने दो 12 इंच पॉट लिए हैं और एक मैंने 10 इंच का पॉट लिया है। तो जो एक वाइन है मेरे पास वो 12 इंच के पॉट में जाएगी और जो Yellow वाला प्लांट आपने देखा है वो भी एक 12 इंच के पॉट में जाएगी। और जो अभी वाइट शेड वाली क्रीम कलर है वो अभी थोड़े टाइम के लिए ये 10 इंच वाले पॉट में इसे पॉट कर रहा हूँ। उसके बाद जब इसकी ग्रोथ थोड़ी और हो जाएगी तो मैं इसे भी 12 या 16 इंच वाले पॉट में शिफ्ट कर दूंगा। जैसे हम किसी भी प्लांट को पॉट में शिफ्ट करते हैं तो सबसे पहले उसमें चेक करना होता है उसमें ड्रेन होल है या नहीं। तो आप देख सकते हैं एक इसमें अच्छी सी बड़ी सी होल है, तो ये हमें हेल्प करेगी, हमारे जो एक्स्ट्रा वाटर होगी वो इससे ड्रेन हो जाएगी। तो सबसे पहले इसे हम कुछ ये टूटे हुए गमले के टुकड़े हैं मेरे पास, इससे हम थोड़ी सी कवर कर देते हैं इसे, ताकि जो हमारा सॉइल और फर्टिलाइज़र मिक्स है वो इससे बाहर ना जाए, सिर्फ जो हमारा वाटर है वही इससे बाहर जाएगा। और इसके बाद हम थोड़ी सी जो मिट्टी होती है, सिर्फ मिट्टी है, इसमें किसी तरह का कोई कंपोस्ट नहीं है, उससे इसमें बेडिंग कर देंगे और इसे हल्के हाथों से हम इसे दबा देंगे ताकि ये अपनी जगह पे शिफ्ट हो जाए। और अब आ रही है इसमें जो हमने सॉइल मिक्स तैयार कर रखा है उसे इसमें डालने का। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी जो रूट्स थी उसे थोड़ा थोड़ा हटा दिया है। और आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि ये जो उन्होंने ग्रो किया था बिल्कुल ही बालू मिट्टी है। इस बात का ध्यान रखें कि हमें भी इसी तरह का कुछ सॉइल मिक्स तैयार करना होता है। और इसकी आप ग्रोथ देख सकते हैं बालू मिट्टी में काफ़ी अच्छी है। तो हमने जो सॉइल मिक्स थी उसे भर लिया है और एक हाइट भी एक्वायर कर लिया है। तो इसे अब रख कर चेक कर लेते हैं। तो ये हाइट इसकी ठीक है और इसमें बची हुई जो सॉइल मिक्स है वो इसमें हम ऐड करते जाएंगे। तो हमने दो प्लांट को शिफ्ट कर लिया है, एक जो 10 इंच पॉट में लगाया मैंने क्रीम कलर वाली, और ये जो Yellow कलर की प्लांट थी उसे मैंने 12 इंच वाले पॉट में शिफ्ट किया है। और अभी हम इस पॉट में हम शिफ्ट करने वाले हैं जो हमारे पास Allamanda की वाइन है। तो मैंने सॉइल बेडिंग कर ली है और उसके ऊपर जो सॉइल मिक्स था वो भी मैंने फिल कर लिया है। तो अब हम प्लांट को रख के चेक कर लेते हैं, इसकी हाइट सही है, ऑलमोस्ट मुझे सही लग रही है।
तो इसकी हाइट अच्छी है और जो हमारी बची हुई सोइल मिक्स है उससे इसके साइडों को भर देते हैं और उसके बाद हल्के हाथों से आप प्रेस कर देंगे ताकि जो एयर पैकेट हो वो ख़त्म हो जाए। तो अब टाइम है इन्हें पानी देने का। तो जब हम पहली बार इन्हें पानी दे रहे हो तो इन्हें अच्छे तरीके से पानी दें। एक बार पानी देने के बाद थोड़ा वेट करें। जो हमारी मिट्टी है उसमें अभी बिल्कुल भी पानी नहीं था, तो ये धीरे धीरे पूरी जो पानी है वो नीचे चली जाएगी और फिर से हमें एक बार इसमें ऊपर तक भर देना है। और अगर इस प्लांट की वाटरिंग की बात करें तो इन्हें हमेशा मॉइस्ट रखना होता है। आपके जो पानी देने का इंटरवल है उसमें ध्यान रखना चाहिए कि इसकी जो टॉप मोस्ट लेयर है वो सूखनी नहीं चाहिए। इसे हमेशा मॉइस्ट रहने पे ये अच्छे से ग्रोथ करता है। और अगर हम फर्टिलाइज़र की बात करें तो आप जो हमने सॉइल मिक्स में ऐड किया है वो तो है ही, और आप ग्रोथ सीजन में इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र भी ऐड कर सकते हैं, जिससे फूल और भी अच्छे से आएंगे और इनके जो फोलिएज का कलर है वो भी काफ़ी शाइनी और डार्क होगा। अगर आप अपने Allamanda plant warm and humid condition में रखते हैं तो ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करते रहेंगे और इनमें फ्लावरिंग भी होती रहेगी। और अगर हम बात करें इनकी प्रोपोगेशन की, तो ये आप इनकी कटिंग से आप इनके पौधे तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ईजी टू ग्रो पौधा है। आप अगर इसकी कटिंग बरसात के सीज़न में या बाहर के सीज़न में जो बसंत का टाइम होता है वो दोनों टाइम में से किसी भी टाइम लगाएं तो ये अच्छे से ग्रोथ कर जाएगा। जो ब्रांचेस देख रहे हैं आप, उनकी बस कटिंग लेनी है और कंपोस्ट में या फिर आप जो सैंड होती है उसमें भी आप इसके कटिंग्स को ग्रो कर सकते हैं। इससे आप बहुत ही ईजिली और कम टाइम में इसकी प्रोपोगेशन कर सकते हैं। तो हमारी Allamanda plant की रिपोर्टिंग हो चुकी है। I hope आपको अच्छे से समझ लग गई होगी कि Allamanda प्लांट्स की केयर कैसे करनी है। एंड I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you for watching this video.